पापा अरे आप यहां हैं हाँ मैंने सोचा कि लोन से कुछ सूखे वे फूल और पतियों को उठा कर बाहर फेंग दूँ तुम कुछ कहने वाले थे लाइए मुझे दीजिये मैं करता हूँ चलो अब तो यह हो चुका तुम कुछ कहने वाले थे हाँ पापा कल से मेरी दो महिने की गर्मी की छुट्टिया शुरू हो रही है मैं क्या करूं मैं तो ब उनके इस कोने या इस कोने में सबजीया उगाना शुरू करते इससे तुमें एक खेती करने का अनुभव भी मिलेगा और जो सबजीया तुम उगावगे उन्हें मैं बाजार भाव पर तुम से खरीद लोगा तुमारी आमदनी भी होगी और तुमें एक अच्छा और चोडाई है 18 इस कोने के लंबाई है 24 फिट और चोडाई है 20 अब तुम ही बताओ तुम्हें कौन सा कोना चाहिए मुझे तो बड़ा लख चाहिए ताकि जादा सबज़या होगा सकूं तुम्हें कौन सा कोना बड़ा लगता है अभी मैं इन इन दोनों कोनों को एक फुट वाली स्केल से नाप कर देखता हूं। वेरी गुड़। तो जाओ अपना स्केल लेकर आओ और इन्हें नाप कर देखो कौन सा कोना बड़ा है और कौन सा कोना छोटा है। जी पापा। एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, नो, दस, बीस, इकेष, बाईष, तेष, चाबी पापा, हाँ बेटा, मैंने दोनों हिस्से नाप लिये। वेरी गुर्ड, कितने हैं? पहले की लंबाई है, चबीस फुट, और चड़ाई है अथारा फुट तो जोड़ हुआ 26 जमा 28 जमा 28 फुट यानि की 88 फुट और दूसरे की लंबाई और चड़ाई है 24 और 20 फुट तो उसका जोड़ हुआ 24 जमा 20 जमा 24 जमा 20 फुट यानि 88 फुट हुए ना दोनों बराबर इसका मतलब तुमने उन दोनों कोनों की परिमाप नाप ले है परिमाप हां भुजाओं की लंबायों को जोड़ को हम परिमाप ही तो कहते हैं अच्छा एक बात बताओ तुम्हें सबजी लोन के अंदर उगानी है या लोन की बाउंडरी पर उगानी है उगानी तो अंदर है तो फिर छोटा और बड़ा पता करने के लिए आप उसकी बाउंडरी क्यों नाप रहे हैं? चलो मैं तुम्हें समझाता हूँ. मेरे स्टोर में एक फुट लंबाई और एक फुट चोडाई के 20 ब्लोक्स रखे हैं. तुम चाओ और जल्दी से उन्हें उठा कर ले आओ. जी पापा, अभी ले आया. पापा, मैं आपके स्टोर रूम से ये ब्लोक्स ले आया. वेरी गुड़, तो अब एक काम करते हैं, इससे इससे आगे समझने के लिए अंदर चलते हैं. जी पापा. चलो. निखिल, आओ. अब मैं तुम्हें समझाता हूँ. मैंने वहाँ जमीन पर दो आयताकार हिस्से बनाए हैं. एक आयताकार हिस्से की लंबाई है 5 फिट और चोड़ाई है 4 फिट. तो इसका परिमाप हुआ 5 जमाचार जमापाँ जमाचार यानी 18 फिट. दूसरे आयताकार हिस्से की लंबाई है 6 फिट और चोड़ाई है 3 फिट. तो इसका परिमाप हुआ? 6 और 9 और 9 दुनी 18. वेरी गुड. तो तुमने क्या देखा? मैंने ये देखा कि इन दोनों आयताकार हिस्सों के बुजाओ का कुलजोड यानी परिमाप बिल्कुल बराबर है और वो है 18 फिट. वेरी गुड. जगे के दो ब्लोक्स के बीच में जगें बिल्कुल ना बचे. जी पापा. एक. बो. तीन. पाप. चे. साथ बीस अरे पापा, ये तो सारे के सारे एक फुट लंबे और एक फुट चोडे, ब्लॉक्स इसमें फिट हो गए वेरी गुट, आओ अब इन ही पट्रों को हम दूसरी आयता कारा करती जो छे फिट लंबी और तीन फिट चोड़ी है उसमें फिट करते हैं जी पापा एक दो छे, ग्यारह, बारह, तेरह, सत्रह, अठारह अरे पापा, ये दो ब्लॉक्स तो बचे रह गए निखिल, ये दो ब्लॉक्स बचे रह गए, इसका क्या अर्थ हुआ? तो इसका अर्थ हुआ, एक ब्लॉक एक फिट लंबा और एक फिट चोड़ा है तो इसे हम कहते हैं एक वर्ग फुट और दो ब्लॉक्स ज़ादा उने का अर्थ हुआ कि पहले वाली आकरती, दूसरी आकरती से दो वर्ग फुट ज़ादा है जी पापा निखिल, क्या हम इस छेत्फल को निकालने का कोई और तरीका भी सोच सकते हैं? हाँ पापा, इस आयताकार आकरती की लंबाई है छे फुट और चोड़ाई है तीन फुट तो शेत्फल निकालने के लिए हम लंबाई को अगर चोड़ाई से गुणा कर दे तब भी वही जवाब निकलेगा और अगर हम छे को तीन से गुणा करें तो आएगा छेती आठारा और इसमें अठारा ब्लोक से लगे इसका आर्थ हुआ कि आयताकार आकरतीयों का खेत्फल निकालने का हमारे पास एक ये भी तरीका है कि हम लंबाई को चोड़ाई से गुणा कर दे तो खेत्फल हमारे पा उसकी लंबाई और चोड़ाई को फुट में आपा है या शेत्रफल भी एरिया को ही कहते हैं हाँ बिल्कुल सही कहा तुमने खेत्फल को ही अंग्रेजी में एरिया कहते हैं और इसकी यूनिट होती है वर्फूट वर्ग सेंटीमीटर या जिस यूनिट में भी हमने लंबा 10 फिट और चोड़ाई 20 फिट है से बात है जिसका एरिया या फिर शेत्रफल जादा होगा उसमें तो पहले वाले आयताकार से का शेत्रफल है 26 गुना 18 बराबर 407 वर्ग फूट और दूसरे वाले का शेत्रफल है 20 गुना 24 फूट बराबर बिल्कुल सही अब यहां पर एक बात समझने लायक है कि बिल्कुल शुरू में जब तुमने इन हिस्सों को नापा था तो तुमने इनकी परिमाप नापी थी और दोनों की परिमाप बराबर थी लेकिन अब हमें पता चल गया है कि दो आयताकार आकरतियों का परिमाप एक सा होने पर भी उनके ख्षेतफल अलाग अलाग यानि कम्या जादा हो सकते हैं तो ठीक है अब तुम कल से लोन के इस हिस्से में सबजी उगाने के तियारी शुरू करो पापा ख्षेतफल के बारे में कुछ और भी बताईए ना कुछ और अच्छा ये बताओ तुम किसी छोटी मगर आयताकार चीज का ख्षेतफल कैसे निकालोगे जिसे तुम फुटो में नहीं नाप सकते कैसी चीज कोई उधारन दीजिए उधारन जैसे ये दो चोकलेट ब पुटो मुझे दिखाई एक दो तीन चार पांट छे शाल आट नौ दूसरे में एक दो तीन चार तो इसका मतलब ये हुआ पापा कि इस वाले डिन चोकलेट बार में देस वर्गा खाने हैं और इस बाले में चार वर्गाकार खाने हैं लेकिन फूट तो यहां नहीं लगेगा बिल्कुल सही सोचात हुआ तुमने क्योंकि कि सिभी वर्गा कार खाने की लंबाई एक फूट नहीं आप तुम्हें काम करो इन वर्गा-कार खानों को इस स्केल से नाप कर देखो पापा इन वर्गाकार खानों की लंबाई और चड़ाई बिल्कुल बराबर है और वो है एक सेंटिमीटर तो इसका मतलब जब हमने लंबाई और चड़ाई को फुट में आपा था तो हमने युनित रखा था वर्ग फूट और इसका मतलब यह हुआ कि अप जब इसकी लंबाई और चड़ाई सेंटिमीटर में है तो युनित होना चाहिए वर्ग सेंटिमीटर बिल्कुल सही कहा तुमने हाँ पापा इसका मतलब यह हुआ कि इस चोकलेट बार का शेत्रफल होगा 10 वर्ग सेंटीमीटर और इस चोकलेट बार का शेत्रफल हो गया 4 वर्ग सेंटीमीटर लेकिन निखिल इस शेत्रफल को निकालने का इन खानों को गिनने के अलावा क्या कोई और भी तरीका है जी पापा इस चोकलेट बार की लंबाई है 5 cm और चड़ाई है 2 cm तो अगर हम 5 को 2 cm से गुणा कर दे तो बराबर होगा 10 cm इसका मतलब इस चोकलेट बार का शेत्रफल हो गया 10 cm और इस चोकलेट बार की लंबाई है 2 cm और चड़ाई भी 2 cm लेकिन पापा यह तो अकृति आया जैसी नहीं है तो इससे क्या फर्क पड़ता है अभी जब तुमने इस चोकलेट के खाने गिने थे तो वो खाने थे चार और इस चोकलेट की लंबाई 2 cm है और चोड़ाई 2 cm है तो इसका ख्षेतफ़ भी क्या हुआ कि जब तुम किसी आयताकार आकरती का छेट फल निकालते हो तो तुम लंबाई को चोड़ाई से गुना करते हो और लंबाई गुना चोड़ाई वर्ग फुट में उसका खेदफल होता है इसी प्रकार जब हम किसी वर्गा का राक्रती का छेटफल निकालते हैं तो लंबाई गुणा लंबाई वर्ग फूट या वर्ग सेंटिमीटर में उसका छेटफल होता है जी पापा, पापा अब मैं बहुत ठक गया हूँ क्या हम इस बारे में कल बात कर सकते हैं? हाँ, क्यों नहीं, अभी इसमें और भी बहुत सी इंट्रेस्टिंग बाते हैं जिनके बारे में हम कल आप से बात करेंगे जी पापा निखिल, अरे बेटा निखिल, कहा हो? जी पापा, आया कल शाम तुम खेटफल के बारे में कुछ और जानना चाहते थे ना? जी, जी तो मेरे पास तुमारे लिए एक समस्या है जी बताईए इससे सुल जाओ इसमें ये एक तिर्भूज है जिसका आधार एक सेंटीमीटर और इसकी उंचाई भी एक सेंटीमीटर है जी और ये दूसरी आकरती एक आयत है इसकी लंबाई चार सेंटीमीटर और इसकी चोडाई तीन सेंटीमीटर है हाँ अब तुम्हें ये पता लगाना है कि ये कितने तिर्भूज इस आयत के अंदर फिट हो सकते हैं लोग कोशिश करो लोग कोशिश करो अब अब तुम्हें कि देखिए पापा इस आयत को मैंने ऐसे बारा वर्गों में बाट रखा है और इन वर्गों में ऐसे दो त्रिभु जट रहे हैं तो इसका मतलब यही है कि इस पूरे आयत में बारा की दुगने यानि 24 त्रिभु जटेंगे वेरी गुड अब तुम्हें बिलकुल यह समझ आ गया होगा कि एक शेत्फल का मतलब होता है किसी वस्तु द्वारा किसी सतह पर घेरी गई जगह लेकिन मैं यह नहीं समझ पाया कि किसी त्रिभुज का शेत्फल कैसे निकाले ठीक है मैं तुम्हें बताता हूँ लेकिन मैं चाहता हूँ कि तुम खुद ही कोशिश करो जी बताईए अभी जो यह त्रिभुज आपने इस आयताकार आकरती में फिट किये हैं इसमें एक वर्ग के अंदर जो दो त्रिभुज तुमने फिट किये थे उस वर्ग का शेत्फल क्या है उसका आधार है एक सेंटीमीटर और उचाई भी एक सेंटीमीटर इसका मतलब यह हुआ कि एक को अगर एक से गुना करें तो बराबर होगा एक सेंटीमीटर इसका मतलब इसका शेत्रफल है एक वर्ग सेंटीमीटर वेरी गुड और इस एक वर्ग सेंटीमीटर के शेत्रफल में कितने तिर्भुज फिट हुए थे दो जरा रुकिये पापा इसका मतलब यह हुआ कि एक तिर्भुज में आगर दो एक वर्ग में आगर दो त्रिभुज अटे तो इसका मतलब यह हुआ कि एक वर्ग के शेत्रफल का आधा त्रिभुज का शेत्रफल हो गया बिल्कुल ठीक कहा तुमने यानि तिर्भूज का छेतफल हुआ एक बटे दो गुणा वर्ग का छेतफल यानि वर्ग के छेतफल का आधा ये इसलिए भी सही है क्योंकि हमने देखा है कि तिर्भूज वर्ग के आधी जगह को घेरता है तो त्रिहुज का छेटफल वर के छेटफल का आधा जी पापा निखिल अब तक तुम क्षेटफल के बारे में काफे कुछ जान चुके हो आओ अब एक और समस्या पर बात करते हैं हमारे सामने एक आयताकार दीवार है और इस दीवार की लंबाई है 11 फिट और चोड़ाई है 10 फिट इस आयताकार दीवार का खेटफल क्या होगा वो होगा 11 गुणा 10 बराबर 110 बराबर वेरी गुड अब अगर मैं इस आयताकार दीवार के उपर वाले कोने को इसके सामने वाले नीचे वाले कोने से मिला दूँ तो ये आयताकार दिवार दो बराबर तिर्भूजों में बढ़ जाती है जी ठीक एक तिर्भूज का छेत्रफल क्या होगा? सीदिशी बात है वो आयत के छेत्रफल का अधा होगा यानि अगर हम एक सदस को दो से भाग दे तो आएगा पच्पन यानि इसका मतलब है कि ठीक का छेत्रफल होगा पच्पन वर्कफूट वेरी गुड़ अब हम देखते हैं कि इस आयत के छेत्रफल में और ठीक के छेत्रफल में क्या संबंद है? त्रफूज का छेत्रफल आयत के छेत्रफल का आधा हुआ और आयत का छेत्रफल होता है लंबाई गुणा चोड़ाई तो त्रफूज का छेत्रफल हुआ एक बटे दो गुणा लंबाई गुणा चोड़ाई लेकिन त्रिभुज में लंबाया चोड़ाई कहां से आई? हाँ, ये तुमने बहुत सही सवाल पूछा अगर हम इस त्रिभुज को ध्यां से देखें तो आयत की चोड़ाई बन जाती है त्रिभुज का आधार और आयत की लंबाई बन जाती है तिर्भूज की उंचाई तो तिर्भूज के ख्षेतफल को हम ऐसे भी बोल सकते हैं कि तिर्भूज का ख्षेतफल बराबर एक बटे दो गुणा आधार गुणा उंचाई अच्छा अब समझ आया कि तिर्भूज के ख्षेत्फल में और आयत के ख्षेत्फल में क्या संबंद है जी पापा निखिल देखो ये मैं एक तिर्भूज बना रहा हूं ये तिर्भूज है तिर्भूज A, B, C हमें इस तिर्भूज का ख्षेत्फल ग्याद करना है अगर इस तिर्भूज का आधार है B, C अब अगर मैं तिर्भूज के इस बिंदू A से एक खड़ी रेखा से इस तिर्भूज को दो हिस्सों में बाट दूँ तो ये बिंदू है D जी अब ये तिर्भूज दो तिर्भूजों में बढ़ जाता है और अगर हम इन दोनों तिर्भूजों का अलगलग ख्षेत्फल निकाल करके उसको जोड़ दें तो क्या मिलेगा? इस बड़े तिर्भूज ए भी सी का शेत्फल वेरी गुड तो आओ इन दोनों तिर्भूजों का ख्षेत्फल निकालते हैं पहले हम निकालते हैं तिर्भूज A, B, D का ख्षेत्फल ये होगा एक बटे दो गुणा आधार इस तिर्भूज का आधार है B, D और उंचाई है A, D और उंचाई है A, D अब दूसरे तिर्भूज A, D, C का शेत्फल निकालते हैं ये होगा एक बटे दो गुणा इस तिर्भूज का आधार ये होगा डी सी और इस त्रिभुज की उंचाई एडी आओ अब इन दोनों त्रिभुजों के ख्षेत्फल को जोडते हैं ये हुआ एक बटे दो गुणा बी डी गुणा एडी जमा एक बटे दो गुणा डी सी गुणा एडी और ये बराबर होता है एक बटे दो गुणा ओस्थक में बी डी जमा डी सी गुणा एडी तो त्रिभुज एबी सी का ख्षेत्फल हुआ एक बटे दो गुणा एडी अब एक बात बताईए बी डी जमा डी सी कितना होगा ये होगा BC तो त्रूपूज़ का ख्षेदफल हुआ ਹुआ एक बटे दो गुणा आधार यानि BC और गुणा उंचाई यानि AD इस प्रकार हम किसी भी त्रूपूज़ का ख्षेदफल ग्याद कर सकते हैं जिसके आधार की लंबाई और जिसकी उंचाई की लंबाई हमें पता हो। अरे वाह। तो निखिल पिछले दो दिनों में क्या आप मुझे बताएंगे हमने क्षेतफल के बारे में क्या क्या सीखा। जी पापा हमने पहली बात सीख़ें कि किसी भी कि आकरिती का परिमाप एक हो दने के बावजूरृद भी उसका खेटफल अलग हो सकता है हाँ और हमने ये भी सीखा कि एक आयताकार आकृती का ख्षेतफल हम कैसे निकालते हैं एक वर्गाकार आकृती का ख्षेतफल होता है लंबाई गुना चोड़ाई वहीं वर्गाकार आकृती का ख्षेतफल होता है लंबाई गुना लंबाई और ख्षेतफल का यूनिट होता ह वर्ग संटिमीटर या वर्ग फूट है सेंटिमीटर या फूट और हमने चीह एक महतुपूम सू电 में और एक क्षेतफ़ल होते हैं हमने उपा और प्सेतफ़ल einges कि date अब आप इससे अलग आकरतियों के अलग अलग शेत्फल को निकालने का भी प्रयास करें और इस विशेपर और अपनी पकड़ को मजबूत करें चल टुड़क़् का भी खर भी मार्णाब को मार्णाब।